दोस्तों, बचपन से ही इस लड़की को शूटिंग का बहुत शौक था। माथा जरा चौड़ा था तो ऐसा स्टाइल बनाया गया कि आगे चलकर इस लड़की के नाम पर ही वो स्टाइल मशहूर हो गया। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Sadhana shivdasani की। साधना जी का जन्म 2 सितंबर 1941 को हुआ था। इसके बाद इनके पिता ने इनका नाम साधना रखा अपनी पसंदीदा अभिनेत्री साधना बोस के नाम पर, जो कि एक बेहतरीन डांसर भी थी। अभी नन्ही साधना बड़ी ही हो रही थी कि हिंदुस्तान ने बंटवारा देखा और इसके बाद ये कराची शहर से मुंबई आ गई। क्योंकि साधना बचपन से ही एक्टिंग करना चाहती थी तो इनके पिता ने फिल्म इंडस्ट्रीज में जरा मेहनत की और वे 1955 की फिल्म श्री 420 में नजर आई। गाना हिचक दाना पिचक दाना में साधना जी नजर आई। हालांकि ये रोल इतना छोटा था कि किसी की भी नज़र साधना पर ज़्यादा नहीं पड़ी। लगभग 15 साल की उम्र में उन्होंने कॉलेज के ड्रामा में भाग लेना शुरू कर दिया। इनकी अभिनय क्षमता इतनी ज़बरदस्त थी कि एक प्रोड्यूसर की नज़र इन पर पड़ी और इन्हें एक रुपए का टोकन अमाउंट दिया गया और एक सिंधी फिल्म अबाना के लिए साइन किया गया। अब यहाँ किस्मत ने अलग ही बाजी खेली। अबाना फिल्म की पब्लिसिटी के दौरान इनकी फोटो एक मैगजीन में छपी और तब उस जमाने के जबरदस्त प्रोड्यूसर शशाधर मुखर्जी की नज़र इस तस्वीर पर पड़ी। शशाधर मुखर्जी इन्हें फिल्मों के एक्टिंग स्कूल ले गए और उन्होंने इन्हें अपने बेटे जॉय मुखर्जी के साथ लॉन्च किया फिल्म लव इन शिमला में, जिसे डायरेक्टर किया था आर के नैयर साहब ने। वही नैयर साहब जिनसे चलकर आगे साधना जी ने शादी कर ली थी। ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई। फिर तो साधना ने कभी पीछे मुड़कर देखा ही नहीं। बिमल राय साहब के साथ आई फिल्म परख, देवानंद के साथ आई फिल्म हम दोनों, राजेंद्र कुमार के साथ आई फिल्म मेरे महबूब, हर फिल्म में साधना ने कमाल कर दिया। राज खोसला साहब के साथ तो इनकी जोड़ी खूब जमी। फिल्म वो कौन थी को कौन भूल सकता है, इसके सारे गाने फेमस हुए। मदन मोहन का संगीत, लता जी की आवाज़, राजा मेहंदी अली खान के बोल और साधना जी का अभिनय। ये किस्सा भी मशहूर रहा कि जब मेरे महबूब इन्हें ऑफर की गई तब इन्होंने इनकार कर दिया। उस जमाने के मशहूर डायरेक्टर ऋषिकेश मुखर्जी से इन्होंने कहा कि समझ में नहीं आता कि मैं मेरे महबूब को क्यों साइन करूं। ऋषिकेश ने कहा कि इस फिल्म का हीरो कौन है, बताया गया तो राजेंद्र कुमार। और तब ऋषिकेश मुखर्जी ने यह हिदायत दी कि साधना तुम इस फिल्म को जरूर साइन करो, क्योंकि राजेंद्र कुमार हमेशा अच्छी स्क्रिप्ट ही चुनते हैं और ये फिल्म भी बड़ी कामयाब होगी। ठीक वैसा ही हुआ। साधना जी ने फिल्म वक्त में भी अच्छा काम किया था, लेकिन फिर भी कोई अवार्ड इनके हाथ नहीं लगा। इसी बीच इन्हें थायराइड की प्रॉब्लम हो गई, जिसकी वजह से ये अमेरिका गई अपना इलाज करवाने। दुनिया को लगा कि अब साधना कभी लौटकर नहीं आएंगी और फिल्म इंडस्ट्रीज को इन्होंने अलविदा कह दिया है, लेकिन ये वापस आई और वापस आकर इन्होंने फिल्म इंतकाम में काम किया और ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद आई फिल्म एक फूल दो माली और गीता मेरा नाम। इन दोनों ही फिल्मों ने भी बॉक्स ऑफिस पर खूब बिजनेस किया और इसके बाद साधना जी धीरे-धीरे फिल्मों से दूर हो गई। इनका ये मानना था कि मैं सिर्फ बतौर हीरोइन ही फिल्मों में काम करूंगी, किसी भी हालत में मैं करेक्टर आर्टिस्ट बनकर नजर नहीं आऊंगी। ये किस्सा भी मशहूर है कि साधना जी को साधना कट कैसे मिला।
बात दरअसल यूं रही कि इनका माथा जरा चौड़ा था और फिल्म के डायरेक्टर आर के नैयर को लगा कि अगर माथे पर थोड़ी सी जुल्फें बिखेर दी जाएं तो चेहरा और भी आकर्षक लगेगा। स्कूल और कॉलेज में अक्सर लड़कियां साधना कट में ही नजर आती थी। हर हीरो के साथ उनकी जोड़ी काफी हिट साबित हुई, चाहे वो शम्मी कपूर हो या संजय खान, देवानंद हो या राजकुमार या फिर सुनील दत्त। गौर करने वाली बात यह है कि एक्ट्रेस बबीता इनके रिश्ते में लगती हैं। करीना कपूर व करिश्मा कपूर भी इनके रिश्तेदार ही हैं। इनका विवाह हुआ लव इन शिमला के डायरेक्टर आर के नैयर के साथ। हालांकि इनके कोई बच्चे नहीं हुए, पर यह शादी अंत तक चली जब तक नैयर साहब जीवित रहे। रिटायरमेंट के बाद साधना जी फिल्मों में नहीं आई, लेकिन इनकी इच्छा थी कि बतौर डायरेक्टर प्रोड्यूसर ये फिल्मों से जुड़ी रहें। सन 2002 में इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। यकीनन साधना जी का अभिनय, इनकी मुस्कुराहट, इनके जज्बाती सीन, इनका डांस कुछ अद्भुत रहा। अपनी जिंदगी के आखिरी दिनों में ये कोर्ट केसेस से जुड़ी रही और बीमार हो गई। इन्हें ऑपरेशन भी करवाना पड़ा। बाद में पता चला कि साधना जी कैंसर से पीड़ित थी। 25 दिसंबर सन 2015 को वो दिन था जब मुंबई के हिंदुजा हॉस्पिटल में साधना जी ने अंतिम सांस ली। यकीनन भारतीय सिनेमा के इतिहास में साधना जी जैसी ना कोई थी और ना ही कोई होगी। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही मसालेदार वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। धन्यवाद।